जीरा जीरा हमारी भारती रस्वज में पाए जाने वाला ये काम मसाला है जो प्राया-प्राया हर वेंजन में यूज़ किया जाता है और हम यह के सकते हैं कि जीरे के बिना सायद हमारा कोई भी वेंजन टेस्टी न बने दोस्तों क्या आप जानते हैं कि ये वेंजन में तो यूज होता है लेकिन इसके मेडिशनल प्रॉपर्टी भी काफी ज्यादा होती है जो हमारी बॉडी के लिए काफी एफेक्टिव होता है कारगर होता है तो आज हम इस वीडियो में जीरे के medicinal property के बारे में discussion करेंगे और इसके जानकारी देंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना topic जीरे का पानी पीने से क्या फायदा होता है कि दोस्तों एक और फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ वेथ होमपेथी में डॉक्टर इसके पटेली सरी हमने बताया कि जीरा हमारे भारती रसोई का एक अभी नंग है और इसके बिना कोई भी रसोई तयार नहीं होती है आज हम इसके medicinal property के बारे में चर्चा करेंगे ये हमारे बजन कम करने से लेके हाट को हेल्दी रखने तक एफेक्टिव होता है अगर हम इसके medicinal property के चर्चा करें तो सबसे पहले आता है ये हमारे के डाइजेशन को इंप्रूब करता है हेल्दी रखता है और फिट रखता है जिन लोगों कबज की गेस्टिक प्रॉलम एसीडिटी ये सब प्रॉलम रहती है जीरा का पानी डेली सुवे खाली पेट पिये उनका डाइजेशन काफी बढ़िया रहेगा हेल्दी रहेगा दूसरा जीरे का पानी हमारा डाइजेशन ठीक करने के साथ साथ हमारा बॉडि वेट को भी कंट्रोल करता है कम करता है अगर आपके बॉडि में वेट ज्यादा है फेट की कॉंटिटी ज्यादा है तो आप डेली सुवे खाली पेट जीरे का पानी पिये इससे आप देखेंगे धीरे धीरे आपका एश्टा फेट बर्न होते जाएगा और आपके बॉडि फेट होते जाएगी बजन कम होता इसके बाद जीरा हमारा इम्मुनिटी पावर भी बढ़ाने में काफी एफेक्टिव है अगर हम जीरा पानी रेगुलर पीते हैं तो कई तरह की बीमारियों से हमारा बचा होता है और हमें वार वार डॉक्टर के पास जाने की ज़रूत नहीं पड़ती है इसके अगले बेनिफिट की चर्चा करें जीरा इंसुलिन लेवल को मेंटेन करके और हमारी डाइविटीस को कंट्रोल करने में भी काफी एफेक्टिव होता है इसकी अगली प्रोपर्टी की चर्चा करें जीरे में एक एंटी कार्सिनोजिन गुन होता है जो कैंसर में काफी एफेक्टिव होता है कैंसर को बढ़ने से रोपता है और इसका मेटाइस्टेसिस होने से रोपता है इसलिए जिने भी कैंसर है डाइबिटीज है वो जीरा पानी जरूर यूज करें इसका अगर हम मेंटल लेवल से बात करें तो जीरा हमारा मेंटल स्ट्रेस कम करता है जिन लोग को तनाव जाद रहता है मानसिक तनाव रहता है नींद प्रौपर नहीं आती है हमें सब परिसान रहते हैं सोचते रहते हैं ठके हुए रहते हैं वो लोग जीरा पानी रेगुलर यूज करें वो देखेंगे दीरे-दीरे में बॉडी एनर्जी से भर्पूर हो रही है मेंटल स्ट्राइब दीरे-दीरे पूरी तरह से खत्म हो जाएगा जीरा हमारा कॉलिस्ट्रोल लेवल भी मेंटेन करता है बढ़ा हुआ कॉलिस्ट्रोल को कंट्रोल करता है हबो हम चाहिए इस साथ में यह हमारे बीपी को भी मेंटेन करता है अगर आपका बीपी बढ़ता है हाई बीपी के पैसेंट है तो उसको भी यह कंट्रोल करने में thorough कों कौलिस्स्ट्रॉल और बीपी मेंटेन करने से हमारे हाट के सेहत को यह हाँ होगता है है एक जीरा पानी हमारी बॉडिको डिटॉक्स करने में हैल्प करता है हमारी बॉडि में जो भी हारमफुल केमिकल बनते हैं उन फोई करता है बॉडिको हेल्धी रखता है सोग्हें है जिन भी पैसेंट को एनीमिया की प्रॉलम है खून की कमी है बोडी में वो रेगुलर जीरा पानी यूज करें धीरे धीरे वो देखेंगे एनीमी कंडिशन धीरे-धीरे रिकवर हो रही है करें यह बोडी को डिटोक्स करता है बोडीडी इक्वरे मैं होनी को हेल्डी रखता है तुक है करें 700 से हमारी इसकेन को बचाता है जिन लोग को खिल मुहा से पिंपल्स की प्रॉलम है उन्री इसकेन केर्ट , पिंपल्स ठीकश करता मुणकी स्किन में पिंपल्स रहते हैं इनके रिकवरी करते जा रही है और इसकिन हेल्दी होते जा रही है किम की जीरे में एक antioxidant property भी होती है जो हमारी skin को हमेंसा detox रखता है, healthy रखता है, smooth रखता है दोस्तों ये तो हुई जीरा पानी पीने से क्या क्या benefit मिलते हैं जीरे के क्या medicinal property है जीरा पानी बनाए कैसे इसके वारे में discussion करें इसके लिए कुछ नहीं करना है, आपको राथ को सोते समय एक ग्लास पानी में एक चमज जीरा आप डाल दीजिए और सुबह उठके खाली पेट उसे छान के आप पानी पीए ये काफे effective होता है कई वार हमारी schedule के चलते हैं, हम कई वार रात में जीरा पानी नहीं रख पाते हैं तो आप परिशान मत होईए सुबह उठकर आप एक कटोरे में एक ग्लास पानी डालिए उसे आज पे रखिए, उसे गरम करिए उसमें आप एक चमज जीरा डालिए उसे गरम करके आप नीचे उतार लीजिए आप देखेंगे जीरे का पूरा कलर, पूरा medicinal property पानी में आ गया है और उसे च्छन के आप धीरे धीरे पिए दोस्तों इसे आप regular करिए, आप देखेंगे आपकी बोड़ी में काफी changes आया है और आपकी बोड़ी फेट हो रही है, सौस्त है, हेल्दी है साथ में आप लोगों से यही कहूंगा कि हरी सबजिये सलाज ज़्यादा उप्योग करें वाटर इंटेक ज़्यादा रखें और न्यमित रूप से योगा एक्सरसाइज आप करें दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके जरूब बता है बेरी मच झाल झाल